हेलो दोस्तों, चाय पानी चैनल पे आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पनीर। मटर पनीर बहुत तरीके से हम लोग बनाते हैं, इसके बहुत ज़्यादा वेरिएशन है, लेकिन किसी भी तरीके से आप बनाइए मटर पनीर खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और मटर के साथ पनीर का जो कॉम्बिनेशन है, इससे क्या होगा, पनीर व मटर बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। और इसको रोटी पराठा नान के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने जिस तरह से बनाया बहुत ही ईजी है। तो मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो रेसिपी को पहले देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे 200 ग्राम पनीर लिया हूँ, जिसको मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया हूँ। अभी मैं इसमें दे दूँगी हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून मैं दे दूँगी कश्मीरी चिली पाउडर। इससे क्या होगा, पनीर जब मैं फ्राई करूँगी पनीर का कलर बहुत अच्छा आएगा। अभी मैं नमक और कश्मीरी चिली को पनीर के साथ अच्छी तरीके से मिला लूँगी इस तरह से। अभी मैं ले लूँगी फ्रेश ग्रीन पीस। अभी जो बाज़ार में मिलता है मैं वही ग्रीन पीस लिया हूँ, आप चाहे तो फ्रोज़न ग्रीन पीस भी ले सकते हो। अभी एक ब्लेंडर में मैं ले लूँगी काटा हुआ टमाटो। ये भी मैं दो बड़े साइज टमाटो ले लिया हूँ और दे दूँगी दो टुकड़ा अदरक, दो दे दूँगी ग्रीन चिली, दे दूँगी मैं दो टीस्पून नमक, एक टीस्पून मैं दे दूँगी जीरा पाउडर, एक टीस्पून मैं दे दूँगी धनिया पाउडर, एक टीस्पून मैं दे दूँगी जैगरी पाउडर। आप चाहे तो इसमें चीनी भी यूज़ कर सकते हो। और एक टीस्पून दे दूँगी मैं कश्मीरी चिली पाउडर। और मैं दे दूँगी इसमें तीन टेबल चम्मच दही। अभी इसका एक मैं फाइन पेस्ट पहले मैं बना लूँगी। देखिए पेस्ट मेरा जो रेडी हो गया है। अभी गैस में एक कढ़ाई चढ़ा के मैं उसमें दे दूँगी पाँच टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। ऑयल को मैं अच्छी तरीके से पहले गरम कर लूँगी। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें पनीर को एक एक करके दे के अच्छी तरीके से मीडियम आंच में फ्राई कर लूँगी। पनीर को मैं गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई करूँगी। देखिए पनीर अच्छी तरीके से फ्राई हो गया, कलर भी कितना सुंदर हुआ है। अभी मैं पनीर को कढ़ाई से निकाल के साइड में रख दूँगी।
उसी ऑयल में मैं दे दूँगी जो मैं पेस्ट किया हूँ, वो पेस्ट उसमें दे दूँगी। और दे दूँगी मैं एक टीस्पून हल्दी पाउडर, क्योंकि मैं पहले हल्दी पाउडर नहीं दिया था। और दे दूँगी एक कप पानी। देखिए अच्छी तरीके से मीडियम आंच में मैं इन सबको अच्छी तरीके से मसाला को भून लूँगी पहले। देखिए अभी बॉयल हो रहा है मसाला। अभी इसमें दे दूँगी जो ग्रीन पीस लिया हूँ वो अभी इसमें ऐड कर दूँगी। अभी मीडियम आंच में इसमें दो से चार मिनट इसको बॉयल करूँगी। इससे क्या होगा, जो ग्रीन पीस है वो अच्छी तरीके से बॉयल हो जाएगा। देखिए अभी जो ग्रीन पीस है अच्छी तरीके से बॉयल हो गया है। अभी इसमें ऐड कर दूँगी पहले से फ्राई किया हुआ पनीर। पनीर को देकर भी मैं एक से दो मिनट इसको बॉयल करूँगी। मैं दे दूँगी कटा हुआ धनिया पत्ता दे के गैस ऑफ कर दूँगी। तो मेरा जो पनीर Matar Paneer है एकदम रेडी। तो मेरी रेसिपी आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट कर बोलिए। Thank you.